हेलो बच्चों, आज JEE Advanced के PYQs में हम यूनिट एंड डायमेंशन के सवाल करते हैं। Advanced ने ठीक ठाक नंबर ऑफ, uh, PYQs पूछ रखे हैं बेटा, uh, यूनिट एंड डायमेंशन के लिए, और, uh, कि जिस किसी बच्चे ने यूनिट एंड डायमेंशन अगर अलग से नहीं पढ़ रखा तो नॉट एन इशू। अगर आपको सिर्फ और सिर्फ यूनिट्स और डायमेंशंस लिखने आते हैं तो आप बड़े आराम से Advanced का यूनिट एंड डायमेंशन का सवाल सिर्फ और सिर्फ इस लेक्चर को देखने से और इसके प्रॉपर नोट्स बनाने से आप बड़े आराम से कर लोगे, ठीक है। क्योंकि, अ, जो सवाल हैं JEE Advanced के अंदर यूनिट एंड डायमेंशन चैप्टर के, वो मोस्टली प्रोसीजरल और रिपीटेटिव टाइप के ही हैं। तो अगर मान लो कि जेईई में लेट से बड़ा 24 में, 25 में, 26 में अगर कोई मान लो कि यूएनडी का अगर सवाल आएगा तो इन जैसे से सवालों के ही आने की उम्मीद है। बस क्या है कि सारे के सारे यूनिट और डायमेंशन आने चाहिए और डायमेंशनल एनालिसिस आना चाहिए, और अगर मान लो कि डायमेंशंस को अगर चेंज कर दो तो उनको मैनेज करना आना चाहिए। सिर्फ तीन चीज़ें आनी चाहिए, इसके अलावा कोई और चीज़ आए नहीं आए इतना फ़र्क नहीं पड़ता। तो अगर किसी बच्चे ने यूएनडी अगर मान लो कि है ना ऐसे Advanced लेवल की नहीं पढ़ रखी है, Advanced लेवल की होती भी नहीं है, तो कोई इशू नहीं है। सिर्फ और सिर्फ ये वाला लेक्चर शुरू से लेकर आखिर तक अटेंड करें, सारे के सारे सवालों को बड़े आराम से देखें, इत्मीनान से देखें, दैट वुड बी एनफ, और किसी चीज़ की आवश्यकता है ही नहीं। बस हाँ, आपको सारे के सारे यूनिट्स और डायमेंशंस लिखने आने चाहिए, ठीक है। अगर किसी बच्चे को नहीं भी आते तो मैं साथ साथ में सिखा भी दूंगा, बट सारे के सारे, अ, डायमेंशंस अगर आपको आते हैं तो किसी भी सवाल में आप समझने में नहीं अटकोगे, ठीक है। तो चलिए, अ, सबसे पहला सवाल बेटा, ये शायद JEE Advanced 2015 के पेपर 1 का सवाल है। Planck's constant H, speed of light C और ग्रेविटेशनल कांस्टेंट कैपिटल जी जो है are used to form a unit of length L, unit of mass M, then the correct options are. मतलब उल्टा हो गया। अब क्या हो गया कि जो मास और लेंथ है ना उनको लिखना है किसके टर्म्स के अंदर, एच की टर्म्स में, सी की टर्म्स में और जी की टर्म्स में। तो इस तरह के जो सवाल ना वो हमेशा डायमेंशनल एनालिसिस से ही होंगे। जैसे डायमेंशनल एनालिसिस से फॉर्मूले वगैरह निकालते हैं, इस तरह के सवाल भी उसी से होंगे। अगर किसी बच्चे को नहीं आता है तो बड़े आराम से इस बात को सीख सकता है। सुनिएगा, सबसे पहले बेटा प्लैंक्स कांस्टेंट, इसकी डायमेंशन लिखते हैं। बेटा प्लैंक्स कांस्टेंट का कोई फॉर्मूला याद है क्या? आप तो बोलोगे कि हाँ से बिल्कुल याद है, energy is equals to H into F. तो H is equals to energy upon frequency. Energy की डायमेंशन सारे बच्चों को याद ही रहती है, that is M L two T minus two. Frequency के डायमेंशन टी माइनस वन, तो मेरे पास ये हो गया M L two T minus one. ये एच की डायमेंशन है। कई बच्चों को हो सकता है कि डायमेंशन पहले से याद हो तो बेटा वो थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर सकते हैं वीडियो का ना। इसी तरह से स्पीड ऑफ लाइट तो बड़ा ऑब्वियस बात है कि वेलोसिटी तो है एक तरीके से, स्पीड ही तो है, तो इसके डायमेंशन तो हम जानते ही हैं एल टी माइनस वन।
यूनिवर्सल कांस्टेंट जी की अगर डायमेंशन चाहिए तो थोड़ा जी का कोई ना कोई फॉर्मूला आना चाहिए। तो आप बोलोगे सर याद है कि दो मासेस के बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स का फॉर्मूला होता है F is equals to G M one M two upon R square. तो बड़े आराम से लिख सकता हूँ कि G is equals to F into R square upon M one M two, है कि नहीं बेटा? फोर्स की डायमेंशन हमें पहले से पता होती है, that is M L T minus two. R बेटा दूरी है तो उसकी डायमेंशन एल होगी, तो उसका square L square. M one M two बेटा मासेस हैं तो उनके डायमेंशन बेटा ऑफकोर्स एम एम, तो एम स्क्वायर। तो जी की यूनिट मेरे पास आ गई है एम माइनस वन, एल की पावर थ्री, टी की पावर माइनस टू। एम की पावर माइनस वन, एल की पावर थ्री, टी की पावर माइनस टू। अब मेरा जो एल और एम है ना वो इनकी टर्म्स में, मतलब कहने का अर्थ ये कि हमारी जो लेंथ है ना वो डिपेंड कर रही है बेटा किस पे, एच पे, सी पे और जी पे। लेकिन कैसे डिपेंड कर रही है वो नहीं पता, तो मैं इनकी पावर्स मान लेता हूँ बेटा। लेट से इस पर पावर ए है, इस पर पावर बेटा बी है, इस पर पावर बेटा लेट से मेरे पास सी है। इसी तरीके से हाँ, एम भी बड़ा डिपेंड कर रहा है। और अगेन वही पूछा है कि एम और एल जो है बेटा वो एच के और जी के किस पावर की प्रोपोर्शनल है। तो सोचते हैं एल की डायमेंशन बेटा हमें पता है, that is M raise to power zero, L raise to power one और T raise to power zero. H की डायमेंशन हमने अभी भी निकाली बेटा कितनी थी, M L two T minus one, M L two T minus one. Power हमें पता नहीं है, पता करनी है, तो मैंने उसको ए लिख दिया उस अननोन पावर को। सी की डायमेंशन बेटा हम जानते हैं L T minus one, that is of course बेटा बी। जी हमने अभी भी डायमेंशन निकाली थी बेटा कितनी थी, M minus one, M minus one, L की पावर थ्री, टी की पावर माइनस टू, बेटा पूरे की पावर सी। यही सिर्फ और सिर्फ पावर्स कंपेयर करने हैं। एम की पावर बड़ा कंपेयर करना, एम की पावर बड़ा क्या आएगी, यहाँ पर ए आएगी, माइनस सी आएगी, यहाँ ए आ गई, यहाँ बेटा कोई पावर है नहीं, यहाँ माइनस सी आ गई। A minus C should be equal to बेटा ऑफ कोर्स जीरो, तो मेरे पास आ गया A is equals to C. L की बेटा पावर कंपेयर करना एल एच एस में और आर एच एस में, इधर बेटा कितनी है टू ए, फिर बी, फिर बेटा three C, this should be equal to one. ठीक, हालांकि ए और सी बराबर ही हैं तो मैं बड़े आराम से ऐसे लिख सकता हूँ कि it is five A plus B. ठीक, बड़ा सी और ए तो बराबर ही है, तो five A plus B is equals to one. T की बड़ा पावर कंपेयर करना, माइनस ए माइनस बी, बड़ा वहां कितना माइनस टू सी, should be equal to what zero. तो मेरे पास बेटा क्या आ गया, मेरे पास आ गया a plus b plus two c is equals to zero. A और, अ, सी तो बेटा सेम ही है, तो मैं इसको बड़ा आराम से लिख सकता हूँ कि three a plus b is equals to zero और five a plus b is equals to बेटा वन। ठीक है, इसमें से इसको बेटा मैंने माइनस किया तो मेरे पास आ गया है two a is equals to one, तो a comes out to be half. बेटा ए की हाफ, ए की वैल्यू हाफ तो सी की वैल्यू भी हाफ। हालाँकि हम बी निकालना चाहे बेटा बी भी निकाल सकते हैं। बी इज इक्वल्स टू, जैसा बेटा आप देख पा रहे हो, it is minus three A, तो बी की वैल्यू मेरे पास आ जाएगी माइनस थ्री बाई टू। तो मैं बड़े आराम से ऐसे कह सकता हूँ कि L is equals to H की पावर हाफ बेटा सी की पावर, सी की power minus three by two और, अ, जी की पावर सी, बेटा सी भी कितना है हाफ। तो एल के बेटा देखना कौन से कौन से ऑप्शन हैं। एल के दो ऑप्शन हैं, directly proportional to H, uh, root H और directly proportional to root G. Directly proportional to root H सही है, directly proportional to root G. और अगर ऐसा होता ना कि एक option L is directly proportional to C की power minus three by two या फिर इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू सी की पावर थ्री बाई टू, अगर ये भी ऑप्शन होते हैं तो वो भी सही होते हैं, बट ठीक है यहाँ पर तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू जी और directly proportional to, sorry directly proportional to root G और directly proportional to root H, दोनों ही मुझे सही लग रहे हैं। ठीक, फेयर इनफ। ऐसे मुझे एम निकालना है, निकाल देते हैं। अगेन बड़ा बड़े आराम से कह सकते हो कि एम डिपेंड करेगा बड़ा किस किस पर डिपेंड करेगा, एच पर, सी पर और जी पर। एच पर, सी पर और जी पर, लेकिन किन पावर्स पर डिपेंड करेगा वो पावर्स नहीं पता, पावर से तो पूछिए सवाल के अंदर। ठीक, एम के डायमेंशन में पता है कि it is M raise to power one, L raise to power zero, T raise to power zero. H बड़ा डायमेंशन क्या थी, M L two T minus one की पावर बेटा ए, ये एल टी माइनस वन की पावर बी। बेटा जी की डायमेंशन क्या थी, जी एम माइनस वन, एल की पावर थ्री, टी की पावर माइनस टू, पूरे की पावर सी। अगर कंपेयर करें एम की पावर्स को तो बेटा मेरे पास आ गया आर एच एस में क्या आ गया, A minus C should be equal to one, इधर बेटा पावर वन है, इधर बेटा ऑफकोर्स ए माइनस सी है। मैं two A एल की power two A plus B, two A plus B plus three C should be equal to zero. But T की पावर देखना, minus A minus B minus two C is equals to zero. ये मेरे पास थर्ड इक्वेशन। परफेक्ट। इन दोनों इक्वेशन से बी उठा देते हैं, बी हटा देंगे तो ए सी में एक इक्वेशन पहले से, ए सी में एक इक्वेशन नहीं आ जाएगी, दो इक्वेशन दो वेरिएबल सोल्व कर लेंगे। एक काम करते हैं, इक्वेशन टू को और थ्री को ऐड करते हैं, तो ये तो बड़ा गायब हो जाएगी। Two A minus A is बड़ा ऑफ कोर्स ए, बड़ा ये A plus C should be equal to zero और A minus C is equals to one, पहले से ही बड़ा, दोनों को मैंने ऐड किया तो A comes out to be half, A comes out to be half, बड़ा उसे पुट किया तो C also comes out to be half, A भी हाफ सी भी हाफ, तो बड़ा बी भी निकाल लेंगे। बी निकालना हो तो आप बड़ा बड़े आराम से कह सकते हो कि ये तो आ जाएगा वन प्लस बी प्लस बड़ा three by two is equals to zero, B की वैल्यू आ जाएगी मेरे पास माइनस फाइव बाई टू। तो मेरे पास एम जो है वो आगे बढ़ा कैसे, एच की पावर ए हाफ, सी की power minus five by two and G की पावर सी, बड़ा सी कितना है हाफ। एक बार ऑप्शन चेक करना, बड़ा कुछ दे रखा है क्या, ऑप्शन दे रखा है M is directly proportional to root C, M is directly proportional to root G, M is directly proportional to C गलत बेटा, sorry M is directly proportional to root C लिखा हुआ है तो, तो गलत हो गया ना, सी की बेटा पावर तो minus, minus five by two आ रही है ना, तो, तो गलत हो गया। लेकिन बेटा मेरे ख्याल से एम इज, uh, ये सही हो गया, M is directly proportional to root G, M is directly proportional to root G, ये आपका सही हो गया। तो इस more than one correct question में ये सही है, ये सही है, ये सही है, ये बड़ा आपका ऑफ कोर्स गलत है। ठीक है, अच्छा सवाल था, थोड़ा बड़ा सवाल था, ठीक है, बट ठीक है, ऐसे ही बड़े सवाल को अपन कर सकते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। मैंने काफ़ी समय लिया सवाल को एक्सप्लेन करने में, क्योंकि बड़ा मैं ऐसा अज्यूम कर रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चों ने ये चीज़ें मतलब उतने अच्छे से नहीं पढ़ रखी होंगी, तो एक बार में पढ़ने से सारा काम उसका बन जाएगा। फिर भी किसी को सर, बच्चे को ऐसा लगे कि सर बहुत ही स्लो स्लो बोल रहे हैं, आराम आराम से बता रहे हैं, तो आप बड़ा वीडियो को one point two five x वगैरह पे देख सकते हो। ठीक है, next is in terms of potential difference, बड़ा वी पोटेंशियल डिफरेंस है, बड़ा potential difference work done upon charge होता है, ध्यान रखना। ठीक है, ऐसे बताने के लिए कि मुझे डायमेंशन निकालनी पड़ सकती है इसकी। इलेक्ट्रिक करंट, बड़ा करंट तो अपने आप में एक फंडामेंटल यूनिट है। परमिटिविटी, बेटा मेरे पास ये एप्सिलॉन नॉट है, और परमिएबिलिटी म्यू नॉट, बेटा ठीक है। स्पीड ऑफ लाइट सी, ठीक है। डायमेंशनली करेक्ट इक्वेशंस, इनमें से कौन सी कौन सी डायमेंशनली करेक्ट इक्वेशन है? ये एडवांस 2015 का सवाल, सवाल बेटा मोर देन वन करेक्ट है, तो ऑब्वियस बात है कि सवाल थोड़ा बड़ा तो हो ही गया यार, है ना, सारे ऑप्शन चेक करने पड़ेंगे क्योंकि फॉर्मूला निकालना नहीं बेटा, फॉर्मूला तो आपको प्रूव करना है।
तो सबसे पहले सबकी डायमेंशंस निकाल लेते हैं। सबसे पहले पोटेंशियल डिफरेंस की डायमेंशन। पोटेंशियल डिफरेंस होता है work done upon charge. Work की डायमेंशन होती है M L two T minus two. Charge की बेटा डायमेंशन होती है I T, so this comes out to be M L two T minus three I minus one. ठीक है, करंट की बेटा कुछ सोचने की जरूरत नहीं, करंट की डायमेंशन तो आई ही होती है। ठीक है, अम, बेटा स्पीड ऑफ लाइट की डायमेंशन आप समझ ही गए होंगे, that is बेटा of course L T minus one. Epsilon naught की डायमेंशन निकालते हैं। देखो यार, एप्सिलॉन नॉट की डायमेंशन निकालने के लिए कोई ना कोई फॉर्मूला आना चाहिए। आप कहोगे सर दो चार्जेस के बीच में फोर्स का फॉर्मूला होता है F is equals to Q one Q two one upon four pi epsilon naught into दूरी का स्क्वायर। बेटा वो फोर पाई जानबूझ के नहीं लिखा क्योंकि उसकी डायमेंशन नहीं है, वो तो कोई कांस्टेंट है बिना डायमेंशन वाला। तो मैं एप्सिलॉन नॉट को लिख सकता हूं कि इसकी डायमेंशन जो होगी वो होगी charge into charge upon force into दूरी का स्क्वायर। बेटा चार्ज है I T, तो ये हो गया I square T square. Force मेरे बालक जानते हैं, that is M L T minus two. दूरी का स्क्वायर एल स्क्वायर और आ गया तो ये एल क्यूब आ गया। कुल मिलाकर मेरे पास डायमेंशन आ गई है एम माइनस वन एल की पावर माइनस थ्री बेटा टी की पावर फोर और आई की पावर टू। ये बेटा मेरे पास किसकी डायमेंशन आ गई, एप्सिलॉन नॉट डायमेंशन आ गई। अब म्यू नॉट की डायमेंशन और चाहिए, उसके लिए म्यू नॉट की कोई ना कोई फॉर्मूला आना चाहिए। मेरे पास एक फॉर्मूला है, देखो हो सकता है कि बच्चों को याद हो कि speed of light is equals to under root of mu naught into epsilon naught. अब स्पीड ऑफ लाइट की डायमेंशन पता ही है, एप्सिलॉन नॉट की पता ही है, तो म्यू नॉट निकाल लेंगे। मैं म्यू नॉट की डायमेंशन को बड़े आराम से लिख सकता हूं, it is one upon epsilon naught into C square. अब देखो वन अपॉन एप्सिलॉन नॉट, तो एप्सिलॉन नॉट वाले ऊपर जाएंगे तो मेरे पास बेटा क्या आ जाएगा, एम एल क्यूब टी की पावर माइनस फोर आई की पावर माइनस टू, नीचे बेटा C square, C square is L two T minus two. कुल मिलाकर डायमेंशन आ गई है एम बेटा एल टी की पावर माइनस टू आई की पावर माइनस टू। ये मेरे पास म्यू नॉट की डायमेंशन आ गई। मैंने बिल्कुल बेसिक से बेटा कैसे कैसे डायमेंशंस निकालना है अलग अलग फॉर्मूलों से, ये मैंने कोशिश की किसी बच्चे को ना आता हो तो वो इस तरह सीख सकता है। ठीक है, अब मुद्दे पे आते हैं। सबसे पहला बड़ा ऑप्शन है म्यू नॉट करंट का स्क्वायर, ए ऑप्शन है।
Mu naught into current का square is equals to epsilon naught into V square is equals to epsilon. बड़ा देखते हैं, म्यू नॉट हो गया डायमेंशन के हिसाब से M L T minus two, current की पावर माइनस टू। ये बड़ा करंट का स्क्वायर, करंट का स्क्वायर तो बड़ा आई स्क्वायर ही हो जाएगा, ये दोनों बड़ा आपके कैंसिल। तो कुल मिलाकर मेरे पास डायमेंशन आ गई एल एच एस की M L T minus two. R H S की कितनी है, एप्सिलॉन नॉट वी स्क्वायर। बेटा एप्सिलॉन नॉट की डायमेंशन क्या थी, एम की पावर माइनस वन, एल की पावर माइनस थ्री, टी की पावर फोर, आई का स्क्वायर इंटू बड़ा पोटेंशियल का स्क्वायर। पोटेंशियल का स्क्वायर बड़ा देखना, M square L raise to power four, M square L raise to power four, T की पावर माइनस सिक्स, टी की पावर माइनस सिक्स, आई की पावर माइनस टू। सॉल्व करना बेटा, एम तो बच जाएगा, एल स्क्वायर बच जाएगा बेटा, टी की पावर माइनस टू बच जाएगी, हम्म, सॉरी एल एक ही बचेगा बेटा, एम एल टी की power minus two, I square I square cancel, ये भी M L T minus two बेटा, ये भी M L T minus two. इसका मतलब हमारा पहला वाला जो फॉर्मूला है ये डायमेंशन के हिसाब से बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई इशू नहीं, ये सही हो गया। अगला चेक करते हैं, epsilon naught into current is equals to mu naught into V. B option check कर रहा हूं, epsilon naught into current is equals to mu naught into V. Epsilon naught में डायमेंशन क्या थी, एप्सिलॉन नॉट की डायमेंशन थी M minus one L minus three, M minus one L minus three, T की पावर फोर आई की पावर टू, टी की पावर फोर आई की पावर टू। करंट के डायमेंशन बेटा आई ही है, ठीक। आर एच एस में म्यू नॉट इंटू वी, बेटा mu naught into V, mu naught की डायमेंशन क्या है, M L T minus two I minus two, M L T minus two I minus two, multiply by potential difference, बेटा पोटेंशियल डिफरेंस के डायमेंशन हम निकाल चुके हैं, M L two T minus three I minus one, M L two T minus three I minus, बड़े माइनस है, ठीक है बच्चों। इधर देखना क्या बच गया एल एच एस में, एम की पावर माइनस वन, एल की पावर माइनस थ्री, टी की पावर फोर, आई की पावर थ्री। आर एच एस में क्या बच गया बेटा, यहाँ पर एम स्क्वायर बच गया, बाकी और कुछ भी बच रखा होगा। अब आगे चेक नहीं कर रहा, यहाँ पर बेटा एम की पावर माइनस है, यहाँ पर एम का स्क्वायर है, ऑफ कोर्स बेटा आपका बी ऑप्शन तो गलत हो गया। आगे चलते हैं सी ऑप्शन। सी ऑप्शन है I is equals to epsilon naught C V square, current is equals to epsilon naught इंटू बड़ा C V into C into V. Epsilon naught के डायमेंशन में पता ही है, दैट इज एम की पावर माइनस वन, एल की पावर माइनस थ्री, टी की पावर फोर, आई की पावर बड़ा टू। सी बड़ा आपकी, सी बड़ा स्पीड ऑफ लाइट थी, स्पीड ऑफ लाइट डायमेंशन बड़ा आपके पास L T minus one, V बड़ा आपके पास पोटेंशियल डिफरेंस था, उसके डायमेंशन बड़ा आप लोगों ने निकाल रखी है M L two T minus three I minus one, बड़ा यही थी ना। हाँ, एल एच एस में तो करंट है, उसकी डायमेंशन तो आई ही रहेगी। बेटा चेक कर लो एक बार, मेरे पास एम से एम गया, माइनस वन है बेटा, एल की पावर बेटा टू है और ये एल की पावर थ्री हो गया और ये एल की पावर माइनस थ्री बेटा कैंसिल हो गया। ये बेटा टी की पावर फोर है, ये बेटा टी की power minus one minus four और ये बेटा आपका प्लस फोर कैंसिल हो गया। यहाँ आई स्क्वायर, यहाँ बेटा आई माइनस वन, तो यहाँ पर भी आपका आई ही आ गया। एल एच एस में आर एच एस में दोनों तरफ बेटा आपके पास करंट की ही डायमेंशन आ चुकी है। दोनों तरफ बेटा अगर करंट की डायमेंशन आ चुकी है तो इट मींस दैट आपका सी ऑप्शन जो है वो डायमेंशनली करेक्ट है। तो अभी तक कौन से कौन से आंसर आ गए, ए और सी आ गए। लास्ट है म्यू नॉट सी आई, बेटा मैं डी ऑप्शन चेक कर रहा हूं, mu naught C I is equals to epsilon naught V is equals to epsilon naught V. Mu naught बेटा म्यू नॉट की हमने डायमेंशन शायद बेटा पहले लिखी हो, M L T minus two I minus two. C बेटा स्पीड ऑफ लाइट है तो L T minus one, current बेटा आपके पास आई है। आर एच में, आर एच एस में एप्सिलॉन नॉट वी, बेटा एप्सिलॉन डायमेंशन हमने लिखी थी एम माइनस वन, एल की पावर माइनस थ्री, टी की पावर बेटा फोर, आई की पावर टू। पोटेंशियल डिफरेंस बेटा हमने कई बार लिखा है, potential difference that is M L two T minus three I minus one. पहले बेटा एक बार अपना एल एच एस चेक करते हैं। एल एच एस बेटा देखना, अम, हम्म, एल एच एस में क्या आ गया, एम बेटा वैसा का वैसा आ गया, एल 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 स्क्वायर हो गया, टी की पावर माइनस टू, टी की पावर माइनस वन बेटा टी की power minus three, M L two T की पावर माइनस थ्री, आई की power minus one. R H S में देखना बेटा, एम एम बेटा कैंसिल, एम की पावर तो जीरो बच गई, इधर बेटा एम की पावर वन है, इधर एम की पावर जीरो, ऑफ कोर्स बेटा वैसे बैलेंस नहीं कर रही तो दे आर नॉट इक्वल। तो डी आगे मैंने चेक ही नहीं किया, इसका मतलब डी बेटा हमारा डायमेंशनली करेक्ट फॉर्मूला नहीं है, तो आप कह सकते हो कि आंसर नहीं है। आंसर बेटा सिर्फ और सिर्फ कौन सा आ गया, ए और सी आ गया। ठीक है, थोड़ा सा बोरिंग था बट ठीक है, आप बेटा समझे तो होंगे कि कैसे पेशेंटली इसको सॉल्व करते हैं। 2016 में बड़ा एक काफ़ी मतलब JEE Advanced टाइप का सा सवाल पूछा कि देखने में थोड़ा सा आसान लगता है बट थोड़ा सा ये परेशान करता है और अच्छे बच्चे को भी परेशान कर सकता है, ठीक है। तो क्या सवाल है बेटा सुनिएगा। लेंथ एल डिपेंड्स ऑन, बेटा कोई लेंथ एल है वो डिपेंड कर रही है बेटा किस पे, वो डिपेंड कर रही है बेटा किस किस पे, परमिटिविटी पे, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट केबी पर, टेम्परेचर टी पर, number per unit volume, number of particle, एक तरह से number of particles per unit volume पर, और चार्ज क्यू पर, इन सब पर डिपेंड कर रही है। लेकिन कैसे डिपेंड कर रही है ये नहीं पता, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रूट है, तो लेट्स से बड़ा इसका पावर ए है, इसका पावर बी है, इसका पावर सी है, इसका पावर डी है, इसका पावर ई है, ऐसे खूब सारे पावर मैंने इस तरह से ले लिए, ठीक है। अब मुझसे पूछा है कौन सा फॉर्मूला ये सही होगा, तो ये वाला वैसे सवाल करने का सही तरीका तो ये है कि ना डायमेंशनल एनालिसिस से सवाल करो, ठीक है। इन सब के डायमेंशंस लिखो, फिर आप दोनों तरफ पावर मैच कराओ और इससे A B C D E के आंसर आने चाहिए, फिर आपको मैच कराना है। थोड़ा सा ईजी ऐसे हो सकता है कि हर जगह के बी इंटू टी एक साथ ही लिखा हुआ है, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट इंटू टेम्परेचर एक साथ ही लिखा हुआ है, तो आप के बी और टी पर सेम पावर मान सकते हो, और के बी इंटू टी जो है वो अपने पास एनर्जी है, एनर्जी डायमेंशन आपको पहले से पता रहती है, that is M L two T minus two, तो थोड़ा सा और ईजी हो जाएगा। लेकिन बात यहां फंसेगी कि जैसे आप इस इक्वेशन को सॉल्व करोगे ना तो है ना एक इक्वेशन कम बनेगी। वैसे तो आप दोनों तरफ जैसे पावर मैच कराओगे ना तो इक्वेशंस तो बनना स्टार्ट हो जाएंगी, लेकिन होगा क्या कि एक इक्वेशन ऐसा आएगी, let's say A minus two D equal to zero, अब दूसरी इक्वेशन भी जाएगी A minus two D equals to zero, ठीक है। तो नंबर ऑफ वेरिएबल ज्यादा हो जाएंगे और इक्वेशन कम हो जाएगी। इक्वेशन गिनने में तो लगेगा कि बराबर है, ठीक है, लेकिन होगा क्या कि ऐसा आ जाएगी लेट्स से कि equation x plus two y is equals to zero, फिर दूसरी इक्वेशन वापस ऐसे आएगी x plus two y equals to zero, तो गिनने में तो लगेगा कि दो इक्वेशन है, लेकिन दोनों इक्वेशन आ गई एक ही, तो वो सोल्व होने में थोड़ा सा पंगा फंसेगा, फिर हिट एंड ट्रायल करना पड़ेगा। तो इससे अच्छा ये कि प्रॉपर तरीका डायमेंशनल एनालिसिस ही है, लेकिन डायमेंशनल एनालिसिस में फंसता क्या है बच्चा कि उसके पास नंबर ऑफ वेरिएबल्स ज़्यादा हो जाते हैं और इक्वेशंस कम हो जाती हैं। और इक्वेशंस कम क्यों हुई बेटा, मैंने बताया ना कि जब भी आप इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो आपको पता लगेगा कि नंबर वन इक्वेशन और number third equation exactly same आ गई, तो गिनने में तो लगता है कि हाँ भैया पांच वेरिएबल पांच इक्वेशन है, लेकिन वो चार इक्वेशन ही बैठती है, ठीक है। तो ऐसे में फंस सकता है मामला। तो मैं कहूँगा कि ना फंस सकता नहीं, फंसेगा, इस सवाल में फंसेगा ही फंसेगा। तो यहाँ पर क्या चारा बचा, मतलब मैं ये बात इसलिए बता रहा हूँ कि ना एडवांस वाले कितने समझदार हैं, हो सकता है कि उन्होंने जानबूझ के डाला हुआ वाला सवाल कि बच्चा डायमेंशन एनालिसिस से करेगा, फिर उसके पास ऐसी सिचुएशन आ जाएगी कि चार अननोन है तीन इक्वेशन है, ठीक है, तो वो कैसे करेगा। तो ऑफकोर्स जब चार इक्वेशन और, सॉरी बेटा चार अननोन और तीन इक्वेशन होगी तो नंबर ऑफ सॉल्यूशंस खूब सारे होंगे, तो वो इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशंस निकालने थोड़ी बैठा हूँ। तो इसका दूसरा रास्ता क्या हुआ, इसका दूसरा रास्ता ये हुआ कि ऑप्शन चेक कर लो भाई, चार नंबर का सवाल है तो ऐसे छोड़ थोड़ी देंगे, और वो भी डायमेंशन एनालिसिस का सवाल है, मतलब, और ऑब्वियस बात है यूनिट एंड डायमेंशन का सवाल तो ईजी आएगा, तो ये चार ऑप्शन पड़े बेटा, सॉल्व कर लो। तो चलो मैं सॉल्व करता हूँ।
एन जो है बेटा that is number of particle per unit volume. Number of particle की कोई डायमेंशन नहीं होती है, वॉल्यूम बेटा एल क्यूब होता है, वो ऊपर जाएगा ऊपर तो एल की पावर माइनस थ्री, ये इसके डायमेंशन है। क्यू जो बेटा आपका चार्ज है उसके डायमेंशन बेटा ऑफकोर्स आपके पास I T है, ठीक है। एप्सिलॉन जो है बेटा उसके डायमेंशन हमने अभी निकाली थी बेटा, क्या निकाली थी, M minus one L minus three T की पावर फोर आई की पावर टू, ठीक है, ठीक है। ये जो बड़ा बोल्ट्जमैन कांस्टेंट इनटू टेम्परेचर ना, तो बोल्ट्जमैन कांस्टेंट की अलग और टेम्परेचर की अलग डायमेंशन लिखने की आवश्यकता नहीं है। बोल्ट्जमैन कांस्टेंट इनटू टेम्परेचर में एनर्जी देता है और एनर्जी की डायमेंशन आप लोगों को पहले से याद रहती है M L two T minus two, क्योंकि हर जगह बड़ा के बी इंटू टी एक साथ ही लिखा हुआ है, तो दोनों को अलग अलग लिखने से इतना फायदा है नहीं। चलो अब ए ऑप्शन चेक करते हैं। ए ऑप्शन में है कि length is equals to under root of N Q square. N बेटा क्या है, एल की power minus three, Q square, Q square is I square T square upon epsilon naught. Epsilon naught है एम की पावर माइनस थ्री, एल की power minus three, sorry M की पावर माइनस वन, एल की पावर माइनस थ्री, टी की पावर टू, आई की power two. K B into T तो बड़ा एम एनर्जी है, एनर्जी डायमेंशन होती है M L two T minus two. Dimension check करते हैं कि इसके डायमेंशन एल आखिर है या नहीं है। एम माइनस वन, एम बेटा कैंसिल, एल की पावर माइनस थ्री, एल की power minus three cancel, T square, T की पावर माइनस टू, टी की power two cancel, I square, I square बेटा क्या हो गया कैंसिल, ठीक है। मेरे पास कुल मिलाकर बचा रूट ऑफ एल की power minus two, that is L की पावर माइनस वन। इसका मतलब इसकी डायमेंशन जो है वो एल नहीं आ रही है, एल की पावर माइनस वन आ रही है। Length is equals to length की पावर माइनस वन तो हो नहीं सकता, तो ऑब्वियसली बड़ा आपका ये वाला ऑप्शन तो गलत है, ठीक है। अब ये वाला चेक करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये वाला जो एक्सप्रेशन है ना बिल्कुल यही वाला एक्सप्रेशन है, ये भी रूट में है, ये भी रूट में, बस यहां पर एन क्यू स्क्वायर नीचे आ गया और ये एप्सिलॉन के बी टी इधर आ गया, तो इसे सोल्व करने की जरूरत ही नहीं है। इसकी डायमेंशन बड़ा ऑफकोर्स एल ही आएगी, तो बी तो आपके पास आंसर होगा ही होगा, बी तो आंसर होगा होगा। अब ये वाला सवाल more than one correct question है और किसी बच्चे ने अगर डायमेंशन एनालिसिस अगर सॉल्व किया तो उसे पता लग गया कि नंबर ऑफ आंसर्स तो खूब सारे आ सकते हैं, तो सी और डी में भी कोई आंसर हो सकता है, तो वो भी मुझे चेक करने पड़ेंगे। अदरवाइज बेटा ऑफकोर्स ठीक है, एल का एक ही फॉर्मूला आना चाहिए, एक ही यूनिक सॉल्यूशन आना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर एक यूनिक सॉल्यूशन नहीं आ रहा, और भी आ सकते हैं, तो और भी ऐसे ऑप्शन हो सकते हैं। तो चलिए एक काम करते हैं, एक और सॉल्व कर लेते हैं। मैं एक बार बेटा सी ऑप्शन चेक करके दिखाता हूं। सी ऑप्शन, सी ऑप्शन है under root of Q square, Q square तो हो गया एल स्क्वायर टी स्क्वायर बेटा एप्सिलॉन नॉट, एप्सिलॉन नॉट है एम की पावर माइनस वन, एल की पावर माइनस थ्री, टी की पावर फोर, आई की पावर टू, एन की पावर टू बाई थ्री बेटा एन की पावर टू बाई थ्री बेटा कितना हो गया एल की पावर माइनस टू, इसके बेटा power two by three, three three minus two हो जाएगा इंटू के बी टी बेटा के बी टी तो वापस से वही एनर्जी, एनर्जी इज बेटा of course M L T minus two. Check करना किसके डायमेंशन एल आ रही नहीं आ रही बेटा एम की power minus one, M cancel, L की पावर माइनस थ्री और एल, ये बेटा हो गया एल की पावर माइनस टू, एल की पावर माइनस टू गया ऊपर तो बेटा मेरे ख्याल से एल की पावर फोर बच गया। आगे देखना बेटा, ओ सॉरी सॉरी एल बेटा वापस चेक करता हूँ, हम्म, एल की पावर माइनस टू, एल की पावर माइनस थ्री बेटा एल की पावर क्या हो गया माइनस फाइव, ये बेटा एक और तो एल की पावर माइनस फोर, एल की पावर बेटा माइनस फोर ऊपर गया तो एल की पावर सिक्स आ गया, ठीक है, अब समझ में आ गया। टी की पावर फोर, टी की पावर बेटा माइनस टू, तो बेटा मेरे पास दोनों कैंसिल, यहाँ पर टी स्क्वायर टी स्क्वायर बेटा कैंसिल, आई बेटा मेरे पास बच गया, आई जाएगा ऊपर, आई कैंसिल नहीं हो रहा। तो इसके डायमेंशन में मेरे ख्याल से आ, कुछ कुछ बेटा आई इंटू एल की पावर थ्री समथिंग कुछ कुछ ऐसी आ रही है, तो सी हमारा आंसर नहीं होगा, ठीक है। लास्ट क्या चेक करना है, डी चेक करना है, डी भी चेक कर लेते हैं। Root of Q square, Q square बेटा वापस से आई स्क्वायर टी स्क्वायर, नीचे एप्सिलॉन नॉट बेटा एप्सिलॉन नॉट इज एम की पावर माइनस वन, एल की पावर माइनस थ्री, टी की पावर फोर, आई की पावर टू, एन की पावर वन बाई थ्री बेटा एल की पावर माइनस वन हो जाएगा, इसकी बेटा पावर वन बाई थ्री तो होगा। के बी इंटू टी बेटा आपके पास एनर्जी है, that is of course M L two T minus two, और बेटा यहाँ पर भी आप एल टू लेना, ठीक है, वो मेरे से मिस्टेक हो गई, लेकिन ठीक है वो तो वहाँ पर वैसे बेटा आंसर मैच तो कर नहीं रहा ना। आगे चलें, सॉल्व करना। यहां पर मेरे पास m की पावर माइनस वन, एम बेटा कैंसिल, एल की पावर टू, एल की पावर माइनस थ्री, एल की पावर माइनस वन हो गया, एल की पावर माइनस वन, एल की पावर बड़ा माइनस वन, एल की पावर माइनस टू हो गया, तो वो ऊपर गया तो एल स्क्वायर बच गया। टी की पावर फोर, टी की power minus two, T square बच गया, ये टी स्क्वायर बड़ा ऊपर वाले टी स्क्वायर से कैंसिल हो गया, आई स्क्वायर, आई स्क्वायर बड़ा वैसे कैंसिल हो गया, root of L square dimension बड़ा कितनी आ गई L. Length can be represented by root of बेटा एल स्क्वायर, इसके डायमेंशन कितनी आ रही है एल ही आ रही है, तो it can be the answer. तो दो आंसर आ गए बेटा, कौन से कौन से, बी और डी। एक ही एक्सप्रेशन के दो फॉर्मूले क्यों आ गए बेटा, मैंने कहा ना इसमें और भी फॉर्मूले आ सकते हैं, क्योंकि बेटा यहाँ पर थोड़े से नंबर ऑफ वेरिएबल्स थोड़े से ज़्यादा थे और इक्वेशंस कम बनेंगी, तो यहाँ पर वेरियस आंसर्स आ सकते हैं, तो आपका बी भी आंसर सही है और डी भी टिपिकल एडवांस टाइप का सवाल है, ठीक है। कोई बच्चा अगर डायमेंशन एनालिसिस करेगा तो फंसेगा, फंसते ही सोचता है कि यार क्या करूँ, तो कोई बच्चा तो छोड़ देगा, और स्मार्ट बच्चा होगा बोलेगा कोई बात नहीं यार मेरे से सोल्व नहीं हो रहा, मैं एक काम करता हूँ उल्टा करता हूँ, जिन्होंने तो सवाल ऑप्शन सही बना रखे होंगे, कोई ना कोई तो मैच कर रहा होगा, मैच करा देते हैं तो बड़े आराम से आंसर आ जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, थोड़ा सा ट्रिकी सवाल है, JEE Advanced 2019 का सवाल है। ऐसा मान के चल सकते हो कि आगे आने वाले सालों के अंदर भी इस तरह का सवाल वापस से रिपीट हो सकता है। अगर ये वाला सवाल देख लिया, इसका सॉल्यूशन लिख लिया, तो मान के चलो कि अगली बारी वाला सवाल आएगा तो आप बड़े आराम से कर लोगे, ठीक है। हो सकता है कि ये वाला सवाल बड़ा आपने क्लास एग्जाम्पल कभी ना किया हो, बट ये वाला सवाल यहाँ करने से आपका बड़े आराम से काम बन जाएगा, ठीक है। तो क्या लिखा हुआ है, consider a system of units in which mass, angular momentum are dimensionless. वैसे तो ऑफकोर्स थोड़ा मास के पास एम में डायमेंशन वन होती है, एंगुलर मोमेंटम में मास में वन डायमेंशन होती है, लेंथ में टू डायमेंशन होती है और टाइम में माइनस वन डायमेंशन होती है। लेकिन कोई नया यूनिट सिस्टम दे रखा है जिसमें मास और एंगुलर मोमेंटम दोनों ही डायमेंशनलेस दे रखे हैं, ठीक है। If length has dimension L, अच्छा नए वाले सिस्टम के अंदर लेंथ जो है ना उसका डायमेंशन अभी भी एल ही है। Which of the following statement is are true, तो बेटा मुझसे इन चीज़ों के डायमेंशन पूछ रखी है एल के टर्म्स में, तो निकालते हैं। सबसे पहली बात, अगर मास की बात करें तो वैसे तो हमारे पास जो ट्रेडिशनल डायमेंशन है उसमें बड़ा कैपिटल एम में डायमेंशन वन होती है, सिर्फ कैपिटल एम लिखते हैं लेकिन डायमेंशन उसकी वन होती है। नए वाले सिस्टम के अंदर मास में डायमेंशन जीरो दे रखी है। मैंने बड़ा नए वाले डायमेंशन को जानबूझ के स्मॉल एम लिख दिया जिससे आपको क्लैरिटी रहे कि दोनों डिफरेंट है, ठीक है। ये ट्रेडिशनल, ये आपकी जो सवाल के अंदर एक्सप्लेन कर रखी है वो। हाँ, लेंथ में जरूर ये बोल रखा है कि ट्रेडिशनल में भी लेंथ में बेटा डायमेंशन एल वन और जो अपनी नई वाली डिफाइन कर रखी है उसमें डायमेंशन एल ही है, दोनों में सेम है। एंगुलर मोमेंटम की अगर बात करें, जैसा कि आप जानते हो कि ट्रेडिशनल में बड़ा उसके डायमेंशन होती है M L two T minus one, mass में वन डायमेंशन, लेंथ में टू और टाइम में माइनस वन। लेकिन जो हमारा नया वाला सिस्टम दे रखा है, नया वाला यूनिट सिस्टम दे रखा है, उसमें मास में भी जीरो, लेंथ में भी जीरो और टाइम में भी जीरो। बड़ा जानबूझ के मैंने मास और टाइम को स्मॉल एम और स्मॉल टी लिखा है क्योंकि बड़ा यहाँ पर मास और टाइम जो उनके डायमेंशंस डिफरेंट हो गई है। लेंथ की बड़ा ठीक है, वो नोटेशन मैंने जानबूझ के सेम रखी है, ठीक है। अगर मैं इसको सॉल्व करूं तो बड़ा मैं जानता हूं इस इक्वेशन से मैं ऐसा कह सकता हूं, इक्वेशन नंबर वन से मैं बड़े आराम से ऐसा कह सकता हूं कि ये दोनों बड़ा ऑफकोर्स आपके कैंसिल, ठीक है। और यहाँ से बड़ा बड़े आराम से टी को अगर उधर लेके जाऊं तो एल स्क्वायर को मैं लिख सकता हूं कि it is basically T.
इतना काफ़ी है। अब सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन चेक करना है। मुझसे पूछा कि फोर्स के डायमेंशन क्या होगी। बेटा फोर्स के डायमेंशन इन जनरल आप जानते हो कि M L two T minus one होगी। वो अलग बात है बेटा, ये तो अपना ट्रेडिशनल वाला है। नए वाले सिस्टम में इस एम को मैं एम की जीरो डायमेंशन लिख सकता हूँ, जो कि सवाल मुझे दे रखी है। एल स्क्वायर बेटा वैसा का वैसा लिख दिया, टी की पावर बेटा माइनस वन को बेटा मैं क्या लिख सकता हूँ, ओ सॉरी एल में बेटा वन ही होती है फोर्स में, तो M L T minus two ऐसे होती है। मैं वापस लिख देता हूँ, ठीक। हाँ बेटा फिर से लिखता हूँ, फोर्स के डायमेंशन क्या होती है ट्रेडिशनल में M L two, sorry M L T minus two. नए वाले सिस्टम में बेटा एम में कोई डायमेंशन नहीं है, लेंथ बेटा मैं वैसा का वैसा लिख रहा हूँ। जो टी की पावर बेटा माइनस टू है, बेटा जो टी की पावर माइनस टू है, इसे मैं बड़े आराम से एल में माइनस फोर के डायमेंशन लिख सकता हूँ। कुल मिलाकर मेरे पास ये आ गया एल में dimension minus three. So A option seems fine to me, ठीक। The dimension of energy is, energy की डायमेंशन पूछ रखी है बेटा। एनर्जी के अगर डायमेंशन देखें तो एनर्जी की डायमेंशन होती है M L two T minus two. बेटा नए वाले के अंदर ये एम के डायमेंशन तो जीरो, एल का बड़ा स्क्वायर वैसा का वैसा, टी की पावर बड़ा टी की डायमेंशन माइनस टू को मैं लिख सकता हूँ इस इक्वेशन से एल के डायमेंशन माइनस फोर। सो बेटा this comes out to be L के dimension minus two. So dimension of energy is L minus two seems okay to me. Next is dimension of power is, बेटा पावर, पावर की इन जनरल बेटा डायमेंशन मेरे बच्चों को याद ही रहती है M L two T minus three, ठीक है बेटा। एम को नई वाले में अगर देखें तो जीरो, एल में बेटा टू की टू, टी माइनस थ्री को बड़े आराम से लिख सकता हूँ एल का माइनस सिक्स, ठीक है। और यहाँ से मेरे पास एल में डायमेंशन आ गया माइनस फोर, ऑफ कोर्स बेटा ये आपका सी गलत हो गया। लास्ट है मेरे बच्चे लीनियर मोमेंटम। लीनियर मोमेंटम को बेटा किससे रिप्रेजेंट करूं, चलो पी से रिप्रेजेंट करता हूं। उसके डायमेंशन हम जानते हैं that is M L T minus one. M में तो बेटा नए वाले में जीरो है, लेंथ बेटा वैसे की वैसी, टी माइनस वन को बेटा मैं ऑफकोर्स एल माइनस टू लिख सकता हूँ, तो कुल मिलाकर मेरे पास एल माइनस वन बच गया। तो D also seems good to me. So what's the answer? Answer comes out to be मेरे बच्चे ए बी डी, ठीक है। तो बेटा अगर इस तरह का सवाल वापस एडवांस में आएगा तो कर लोगे ना बस, ठीक है। और ऐसा मान के चलो कि बेटा यूनिट एंड डायमेंशन जो अपन कर रहे हैं ये परफेक्ट है, ठीक है, no need to do anything else. तो आपने पहले से पढ़ रखा है वो, प्लस बेटा आपने जो जेईई मेन के लिए हल्का फुल्का पढ़ रखा है वो, प्लस ये वाला जो लेक्चर है वो, इससे हमारा बड़े आराम से काम चल जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं। I hope I am not wasting your time. Next is थोड़ा सा अच्छा इंटरेस्टिंग सवाल है, ठीक है, हालांकि इजी है बस इंटरेस्टिंग है। ऑफकोर्स बड़ा एडवांस का सवाल थोड़ा सा तो वो इनोवेटिव बनाने की कोशिश करते ही हैं, बट यूनिट एंड Dimension में बहुत ज़्यादा इनोवेटिव भी नहीं बना सकते, तो सवाल आसान ही हो जाता है आखिर के अंदर, है ना। Sometimes it is convenient to construct a system of unit so that all quantities can be expressed in terms of only one physical quantity. एक फिजिकल क्वांटिटी के टर्म्स में सॉरी एक्सप्लेन कर देंगे, सर ऐसे कैसे हो सकता है, बस पावर अलग अलग कर देंगे, ठीक है। In one such system, dimension of different quantities are given in terms of quantity x as follows. Position को लिख दिया है x raised to power alpha. बड़ा पोजीशन वैसे L हुआ करता था, उसको मुझे दे रखा है x की पावर 1। इसी तरह से स्पीड, बड़ा स्पीड को हम बोला करते थे एल टी माइनस वन, वो बड़ा हो गया x की power beta. Next is acceleration, acceleration के Dimension हुआ करती थी एल टी माइनस टू, बेटा उससे लिख दिया है x raise to power p। Linear momentum that is बेटा of course M L T minus one, उसके बेटा मुझे बोल रखा है x raise to power q, और फोर्स बेटा जो मेरे पास M L T minus two हुआ करता था बेटा वो हो गया x raise to power r। तो सबको एक्स के टर्म्स में लिख दिया, अंतर क्या है सिर्फ और सिर्फ पावर का, ठीक। नाउ बेटा मुझसे ये कुछ रिलेशंस पूछ रहे हैं पी क्यू आर वगैरह में, निकाल लेंगे रिलेशंस तो बेटा मेरे ख्याल से बड़े आराम से सारे सारे रिलेशंस हम जस्टिफाई कर सकते हैं बड़े आराम से। जैसे ये बोल रखा है कि A plus P is equals to two times beta, तो ए प्लस पी बेटा कैसे आएगा, बेटा मेरे ख्याल से ए प्लस पी तो शायद मैं इक्वेशंस को नंबर देता हूँ यार ना, this is equation number 1, this is my equation number 2, 3, 4, 5। मैं बिल्कुल वैसे ही कर रहा हूँ जैसे बच्चों को एक्चुअल सवाल एक्चुअल एडवांस में करना चाहिए। मुझे पहला ऑप्शन चेक करना है, मुझे बेटा अल्फा इंटू पी ये निकालना है, तो अल्फा इंटू पी बेटा कैसे आएगा, मेरे ख्याल से इक्वेशन नंबर 1 को और 3 को मल्टीप्लाई कर दो। इक्वेशन 1 को और 3 को बेटा मैंने मल्टीप्लाई किया तो एल एच एस में तो मेरे पास आ गया L two T minus two, और आर एच एस में मेरे पास आ गया एक्स रेस टू पावर बेटा what alpha plus P is equals to two beta. बेटा टू बीटा कैसे आएगा, टू बीटा तब आएगा जब इसका स्क्वायर कर दोगे, इसका स्क्वायर करोगे तो मेरे पास आएगा एल स्क्वायर टी की power minus two is equals to X raise to power two beta. ये भी L two T minus two, ये भी L two T minus two, तो this should be equal to this. दोनों में बेटा एक्स है, पावर दोनों के बराबर किए तो मेरे पास आ गया alpha plus P is equals to two beta. ये तो हमारा ए ऑप्शन ही हो गया। So A option seems good to me, ठीक है। लेकिन सवाल बेटा मोर देन वन करेक्ट है तो मैं बाकी भी करने पड़ेंगे ऑफकोर्स बेटा एडवांस के सवाल में 4 नंबर लाने के लिए फाइट तो मारनी पड़ेगी ना। दूसरा है P plus Q minus R is equals to beta, P plus Q minus R is equals to beta, ऐसे बोल दूं, अ, P plus Q is equals to R plus beta, एक ही बात है ना। तो P plus Q कैसे आएगा, इक्वेशन 3 को और 4 को मल्टीप्लाई कर दो, इक्वेशन 3 को और 4 को मल्टीप्लाई कर दो। बेटा इक्वेशन 3 को और 4 को मल्टीप्लाई किया तो मेरे पास आ गया m, बेटा मल्टीप्लाई करना L two T minus three, सही लिखा बेटा, M L two T minus three should be equal to बेटा what, X raise to power P plus Q. मुझे बेटा बीटा प्लस आर चाहिए, बीटा प्लस आर कैसे आएगा, इक्वेशन टू को और फाइव को मल्टीप्लाई कर दो, इक्वेशन टू को और फाइव को मल्टीप्लाई किया तो मेरे पास आ गया M L two T minus three, M L two T minus three, और बेटा मेरे पास ये आ गया X raise to power beta plus R. अरे बेटा this is equals to this, so this equals to this, तो ऑब्वियस बात है कि P plus Q should be equal to beta plus R. It means that कि P plus Q minus beta should be equal to R. B option also seems fine to me. B option बेटा बिल्कुल सही आ रहा है। बेटा नेक्स्ट, नेक्स्ट है ये क्या है बेटा, P minus Q plus R is equals to alpha. तो मैं इसको ऐसे लिख दूं कि मुझसे क्या प्रूव करवाना चाह रही है कि P plus R is equals to alpha plus Q, P plus R is equals to alpha plus Q. बेटा P plus R कैसे आएगा, P plus R बेटा इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पे आएगा, should be equal to alpha plus Q, alpha plus Q बेटा ऑफकोर्स इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पे आएगा, करके देखना। मुझे चाहिए P plus R, बेटा P plus R में इसको और इसको मल्टीप्लाई किया, बेटा इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो मेरे पास आ गया M वैसा का वैसा, एल टू बड़ा T की पावर माइनस फोर, ठीक है, should be equal to X raise to power P plus R. बेटा चेस सही तो किया ना, P plus R में M L two T minus four बिल्कुल सही है। ये अल्फा प्लस क्यू कैसे आएगा, अल्फा प्लस क्यू बेटा इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पे तो एम आ जाएगा और एल की पावर बेटा टू आ जाएगी और टी की पावर सिर्फ और सिर्फ माइनस वन ही आ जाएगी, तो मेरे पास आ जाएगा एक्स रेस टू पावर बेटा what, what alpha plus Q. Of course बेटा this is not equal to this, so this should not be equal to this, तो ये आपका सी तो गलत हो गया। लास्ट बेटा क्या, P plus Q plus R is equals to beta, P plus Q plus R is equals to beta. देखिए ना बेटा गलत आएगा, क्योंकि P plus Q plus R करने के लिए मुझे इन सबको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इन सबको मल्टीप्लाई करूँगा तो ऑफकोर्स एम स्क्वायर बच जाएगा, और यहाँ तो बेटा बीटा में तो एम स्क्वायर है ही नहीं, तो दिख ही रहा होगा आपको तो गलत ही आएगा। तो डी तो बेटा देखने पता लग गया कि ये गलत है, तो आंसर बेटा सिर्फ और सिर्फ कौन सा आ गया, ए और बी। ठीक है, आगे चलते हैं। आसान सा सवाल, खास तौर से बेटा किसी बच्चे को पहले से अगर चीज़ें याद रहें तो उसको तो काफ़ी आसान लगेगा, है? किसी को बेटा फॉर्मूला अगर याद रहेगा तो उसको बिल्कुल ईजी लगेगा। A physical quantity S is represented as, बेटा S represent कर रखी है बेटा कैसे, electric field cross with magnetic field upon mu naught.
ई इलेक्ट्रिक फील्ड है, में बी मैग्नेटिक फील्ड है, म्यू नॉट बट of course permeability of free space है। डायमेंशन ऑफ एस पूछ रहे हैं कि ए डायमेंशन ऑफ एस इनमें से किसके बराबर होगी। तो यार हो सकता है किसी किसी बच्चे को तो याद भी हो कि सर आपने ना यही चीज़ है ना हमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के अंदर सिखाया था कि एक पॉइंटिंग वेक्टर नाम से, और वो एक तरीके से इंटेंसिटी टाइप चीज़ हुआ करती थी। तो किसी किसी बच्चे को तो फटाक से देखते ही आ जाएगा कि सर ये तो इंटेंसिटी है। इंटेंसिटी बेटा of course means power upon area. तो हो सकता है कि बहुत सारे बच्चों को तो याद ही आ जाए कि सर ये पावर अपॉन एरिया है। पावर के लिए वो बोलेगा कि sir it is basically M L two T minus three, area के लिए सर एल स्क्वायर, तो इसके dimension should be equal to M T minus three. फिर वो चेक कर लेगा कि नीचे जो चार ऑप्शन दे रख रखे हैं उसके अंदर किस में M T minus three dimension है। ठीक है, कोई कोई बच्चा ऐसा बच्चा जो बोलता है कि सर मेरे को तो नहीं याद आया, सर आपने पढ़ाया नहीं। कोई बच्चा कह सकता है सर नहीं याद आ रहा मेरे को, तो कोई बात नहीं बेटा निकाल लेंगे। इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नेटिक फील्ड के फॉर्म में पहले भी तो याद है, कोई बहुत बड़ा काम थोड़ी, निकाल लेंगे, कोई इशू नहीं है। तो चलिए बेटा मैं थोड़ा बहुत निकालने की कोशिश करता हूँ कि S is equals to एक तरीके से electric field into magnetic field upon mu naught. ऐसे लिख दूँ बेटा मैं, electric field into magnetic field upon mu naught, ऐसे लिख सकते हैं बेटा अपन। ठीक है, अब किसी तरह से पहले तो ना एक काम करते हैं, म्यू नॉट को खत्म करते हैं ना, ये म्यू नॉट थोड़ा परेशान कर रहे हैं, इसको उड़ाते हैं, उड़ा देंगे यार। म्यू नॉट के बहुत सारे फॉर्मूले हैं, है ना, कहीं से भी उड़ाना चाहे उड़ा सकते हो। जैसे मैग्नेटिक फील्ड की अगर मैं बात करूँ तो बेटा किसी चार्ज पार्टिकल का फॉर्मूला क्या होता है, mu naught upon four pi Q V R sine Q V cross R upon R cube. बेटा मेरे ख्याल से रफली ये फॉर्मूला होता है, हालांकि नीचे फोर पाई भी आता है, आगे बेटा साइन थीटा भी आता है, लेकिन वो सारे डायमेंशन लेस है। कुल मिला के मैं ऐसा कह सकता हूं कि म्यू नॉट को, म्यू नॉट की डायमेंशन और magnetic field into R square upon Q into V की डायमेंशन सेम ही होगी। तो बड़े आराम से कह सकता हूं कि S can written as electric field वैसा का वैसा, मैग्नेटिक फील्ड वैसा का वैसा, म्यू नॉट को मैं लिख सकता हूं B into R square Q into V. बेटा magnetic field magnetic field cancel, electric field बेटा मेरे ख्याल से होता है फोर्स अपॉन चार्ज, बेटा ये चार्ज तो कैंसिल, तो force into V upon R square, बेटा बन गया अपना काम। फोर्स के डायमेंशन अब मेरे बच्चे याद रखते हैं M L T minus two, velocity मेरे बच्चे याद रखते हैं L T minus one, distance का स्क्वायर बेटा क्या हो गया L square, L square L square cancel, और मेरे पास ये कुल मिलाकर बेटा डायमेंशन वही आ गई है जो हमने डायरेक्ट याद भी कर रखी थी, that is M T minus three. ठीक है, परफेक्ट। मैंने डायरेक्ट भी लिखी थी, आ, किसी बच्चे को ना समझ में आए और बोलते सर मैं एक्चुअल एग्जाम में कैसे करता, तो this would have been the right way to do it. और बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लग रहा, ये कोई एडवांस का सवाल है बेटा, जेईई मेन का सवाल तो है नहीं कि फटाक से देखा और हो गया, थोड़ा टाइम तो लगता ही है। एडवांस में चार नंबर लाने के लिए अगर मान लो कि चार पाँच मिनट लगते तो लगाने चाहिए। ठीक है, अब चेक करने कि बेटा किसके dimension M T minus three है, अभी चेक करते हैं। सबसे पहला ऑप्शन एनर्जी, एनर्जी की डायमेंशन होती है M L two T minus two upon charge, बेटा चार्ज की डायमेंशन होती है I T, current बेटा करंट की डायमेंशन होती है आई। चेक करने की जरूरत ही नहीं बेटा, इसमें आई स्क्वायर नीचे रह जाएगा तो आई की पावर माइनस टू ऊपर बच जाएगा, तो ऑब्वियस बात है कि बेटा ए ऑप्शन तो नहीं होगा, एम टी माइनस थ्री, ठीक है। दूसरा बेटा force upon length into time, हाँ ये चेक कर लेते हैं बेटा। फोर्स है dimension M L T minus two, length है बेटा एल, टाइम है टी, बेटा एल से एल कैंसिल और मेरे पास एम टी माइनस थ्री। हाँ हाँ इसकी डायमेंशन जो है वो इसके डायमेंशन से मैच बिल्कुल कर रही है, बी आंसर हो सकता है, मतलब है, है ही आंसर। लेकिन सवाल बेटा मोर देन करेक्ट है, हमें वापस से चेक करना पड़ेगा। अगला है बेटा एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम, जिसे हम एनर्जी डेंसिटी भी कहते हैं। चेक करते हैं बेटा एनर्जी के डायमेंशन अगेन मेरे बालक जानते हैं M L two T minus two, volume बेटा एल क्यूब ऊपर जाएगा तो मेरे पास हो जाएगा एम एल की पावर माइनस वन टी की power minus two. Of course this is not the right answer. Last वाला देखते मेरा अच्छा समझ गया सर वो तो आंसर आना ही है, पावर अपॉन एरिया, वही तो इंटेंसिटी, और आपने सर एक्सप्लेन भी तो किया था कि ये भी तो एक तरीके से इंटेंसिटी जैसी चीज़ तो है। एंड फिर भी किसी बच्चे को ना याद हो बड़ा लेता हूँ M L two T minus three बेटा पावर की डायमेंशन, एरिया के डायमेंशन एल स्क्वायर, वापस से एम टी माइनस थ्री, तो दो आंसर आ गए बी एंड डी, सिंपल। तो JEE Advanced 2021 का सवाल था, ये मान के चलें कि पूरे पेपर के अंदर शायद सबसे आसान सवाल यही था, ठीक है। किसी किसी बच्चे को टफ लगा होगा, किस बच्चे को लगा होगा खासतौर से टफ, जिसको बेटा पूरा डायमेंशन इसकी निकालनी पड़े, जैसे मैंने निकाली ना वैसे उसको टफ लगा होगा। लेकिन कोई भी अगर स्मार्ट बच्चा होगा ना जिसने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के अंदर सारी चीज़ें पढ़ रखी होगी, वो देखते समझ जाएगा कि अरे यार सर ने कितना बड़े से बता रखा था कि ये तो इंटेंसिटी वेक्टर जैसा है, मतलब इंटेंसिटी के वेक्टर फॉर्म जैसी सी कोई चीज़ है, तो इसकी इंटेंसिटी सॉरी इसके डायमेंशन इंटेंसिटी वाली होगी, इंटेंसिटी क्या होती है पावर अपॉन एरिया, तो वो तो फटाक से सोच लेगा और वो फटाक से सोचते इस पूरे पूरे सवाल को विद इन वन मिनट सॉल्व कर देगा। पूरे सवाल को पढ़ने और करने में बड़ी मुश्किल से एक सवा मिनट के आसपास का समय उसे लगेगा। लेकिन अगर मान लो ना भी याद रहे तो कैसे करना है मैंने आपको समझाई दिया, ठीक है। आगे चलते हैं बेटा, JEE Advanced 2007 का बेटा सवाल है, मैच तो कलम सवाल है, मैंने बेटा जानबूझ के लिया है, हालांकि सवाल आसान है लेकिन मैं खुद सॉल्व करके दिखा रहा हूँ जिससे मैं मेरे बच्चों को समझा सकूँ कि बेटा मैच तो कलम कैसे करते हैं, मोर देन वन क्वेश्चन कैसे करते हैं, तो सारी चीज़ें आपको सिखा सकूँ, इसलिए मैंने सारा सारा काम कर रहा हूँ। Some physical quantities are given in column 1 and some possible SI unit in which these uh, quantities may be expressed are given in column 2. बड़ा इधर की तरफ तो यूनिट है, बड़ा उधर की तरफ कोई ना कोई फिजिकल क्वांटिटी है, मैच करना है, ठीक है। Darkening appropriate bubble in four into four matrix given, ठीक है, कर देंगे। फोर इंटू फोर बेटा तुम समझ होंगे, फोर को बेटा मुझे फोर से इस तरह से मिक्स करना है। ध्यान रखना बेटा कि JEE Advanced 2007 का सवाल था, इसमें ऐसा था कि वन टू वन मैच हो ऐसा कंपलसरी नहीं है, ऐसे पूछता है कि एक ऑप्शन दो से मैच कर जाए, ऐसा ही पॉसिबल है, ठीक है, तो सारा ही चेक करना पड़ेगा, ठीक है, टाइम लगेगा। पहला है G M E into M S, M E और बेटा मास ऑफ अर्थ और मास ऑफ सन है, तो इसके डायमेंशन क्या होगी, जी Mass of earth mass of sun की डायमेंशन पूछी। जी एम एम अपॉन दूरी का स्क्वायर बेटा क्या होता है? फोर्स। तो G mass of earth mass of sun बेटा क्या हो गया? फोर्स इंटू दूरी का स्क्वायर। बेटा फोर्स की डायमेंशन क्या होती है? M L T minus two, R square हो गया दूरी का स्क्वायर, तो ये हो गया M L cube T minus two. मुझे सिर्फ सर्च करना है कि कौन सा M L cube T minus two है, बस करते हैं बेटा सर्च। पहला बेटा वोल्ट इंटू कुलाम। यार वोल्ट क्या होता था बेटा? वोल्ट होता था work done upon charge. Coulomb बेटा खुद क्या हो गया? चार्ज इंटू बेटा ऑफ कोर्स लेंथ, लेंथ मतलब बेटा मीटर, चार्ज से बेटा चार्ज क्या हो गया? कैंसिल। तो वर्क डन इंटू लेंथ, बेटा वर्क डन की डायमेंशन तो होती है M L two T minus two, एक लेंथ बेटा और तो एल क्यूब है ना, M L cube T minus two. अरे तो मैच कर रहा है, तो ए मैच कर रहा है पी के साथ, लेकिन बेटा और भी चेक करने पड़ेंगे, और भी चेक करने पड़ेंगे, है ना, क्योंकि पता नहीं ना कि और भी कोई आ जाए। नेक्स्ट है kilogram metre cube second square, ये तो सीधा मैच कर गया। किलोग्राम की डायमेंशन बेटा एम, मीटर की बेटा एल और टाइम की बेटा माइनस टू, तो ऑफ कोर्स बेटा ये भी इसके साथ मैच कर गया। Metre square per second, metre square per second square गलत, तो ये तो नहीं होगा। लास्ट वाला और चेक कर लेते हैं बेटा। फैरेड, बेटा फैरेड मेरे ख्याल से कैपेसिटेंस है ना, इनटू बेटा वोल्ट का स्क्वायर अपॉन बेटा एनर्जी, कर दूँगा कर दूँगा बेटा। कैपेसिटेंस इनटू वोल्टेज का स्क्वायर हुआ करता था एनर्जी, और एनर्जी की डायमेंशन हुआ करती थी M L two T minus two. बेटा नीचे के जी है वो तो एम, तो इसके डायमेंशन बेटा क्या आएगी? L two T minus two. Interesting चीज बेटा नोटिस की कि इसकी डायमेंशन और इसकी डायमेंशन तो सेम आ रही है, और इसकी डायमेंशन और इसकी डायमेंशन सेम आ रही है, तो मैच करना कितना ईजी हो गया। तो आप कह सकते हो कि सर इसके डायमेंशन में तो L two T minus two. Oh it's going to be very easy. पहला मतलब एक करते करते एक पिक्चर क्लियर हो गई कि हाँ भैया सब इजी है, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि इन दोनों के डायमेंशन सेम, इन दोनों के डायमेंशन सेम। जब जब पी आंसर होगा क्यू होगा, जब जब आर आंसर होगा तो एस भी होगा। कितना मामला चला है बेटा। Three R T upon M, very easy बेटा। Three R T upon M का कोई फॉर्मूला याद है क्या तुम्हारे बच्चे वाले को? हाँ से बिल्कुल याद है। वी आर एम एस हम लोग याद किया करते थे root of three R T upon M. तो three R T upon M बेटा क्या हो गया? स्पीड का स्क्वायर। बेटा स्पीड होती है एल टी माइनस वन, तो उसका स्क्वायर हो गया L two T minus two. L two T minus two ये भी नहीं है, ये भी है, ये भी नहीं है, ये भी है और ये भी है। तो ऑफ कोर्स बेटा ये किस किस से मैच करेगा? आर से और एस से।
आगे चलते हैं बेटा, हालांकि मेरा बच्चा खुद ही कर लेगा बट लेकिन मैं कर देता हूं। तो नेक्स्ट बेटा F square upon Q square B square, F बड़ा चा-, एफ बड़ा फोर्स है, क्यू बड़ा मैग्नेटिक फील्ड है, बी मैग्नेटिक फील्ड है, क्यू, अ, चार्ज है, बी मैग्नेटिक फील्ड है, कर देंगे। फोर्स को वैसा का वैसा ही रखो, क्यू को वैसा का वैसा ही रखो, मैग्नेटिक फील्ड को हटाओ। मैग्नेटिक फील्ड को हटाने का मेरे पास जुगाड़ है। देख बेटा, तुझे एक फोर्स पता है कि चार्ज पार्टिकल पर फोर्स लगता है Q, Q V B sine theta, sine theta dimensionless है, तो मैं बी की जगह लिख सकता हूं बेटा, बी की जगह लिख सकता हूं फोर्स अपॉन चार्ज वेलोसिटी। मुझे बेटा बी स्क्वायर लिखना है तो फोर्स का स्क्वायर, क्यू का स्क्वायर, we का स्क्वायर, फोर्स का स्क्वायर, फोर्स का स्क्वायर, क्यू का स्क्वायर, क्यू का स्क्वायर कैंसिल, सिर्फ और सिर्फ स्पीड का स्क्वायर बच गया। स्पीड के स्क्वायर के डायमेंशन होगी L two T minus two, L two T minus two R और एस है, तो मेरा बच्चा इसको आर से भी मैच करा देगा और एस से भी मैच करा देगा। Perfect. Last but not the least बेटा G M E upon R, G बड़ा भाई अगेन ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, किसी के फॉर्मूले में आते हैं क्या? हाँ बेटा बिल्कुल आते हैं। ऑर्बिटल वेलोसिटी का एक फॉर्मूला हुआ करता था root G M upon R, तो मैं जो जी एम अपॉन आर है उसको लिख सकता हूं ऑर्बिटल वेलोसिटी का स्क्वायर। बेटा वापस से क्या हो गया, L two T minus two, again बेटा L two T minus two है तो बेटा इसकी डायमेंशन वही होनी चाहिए बेटा, कौन सी, ये। तो मेरे ख्याल से पहले की डायमेंशन तो बेटा पी और क्यू हो गई और बाद वाले तो तीनों हैं बेटा, तीनों की ही डायमेंशन बेटा क्या हो गई है, आर और एस के साथ मैच कर गई है। इजी सा सवाल था, बड़े आराम से आपने कर भी लिया होगा। आगे चलते हैं बेटा, नेक्स्ट इज अगेन थोड़ा सा टाइम लग सकता है लेकिन सवाल बिल्कुल आसान ही है। JEE Advanced 2018 के पेपर 1 का सवाल है, करते हैं। In electromagnetic theory, the electric and magnetic phenomena are related to each other. Therefore, the dimension of electric and magnetic field quantities must also be related to each other. We also know कि बेटा इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड आपस में कैसे एक दूसरे रिलेट होते हैं। हालांकि उसकी और डिटेल्स बेटा ऑफ कोर्स आगे आप आईआईटी जाकर भी देखोगे, बट हमने भी हल्का फुल्का थोड़ा उसको कवर किया ही है इलेवन ट्वेल्थ क्लास के अंदर, है ना। बट अगेन ये कोई एग्जैक्ट रिलेशन की बात नहीं कर रहा, ये तो सिर्फ और सिर्फ डायमेंशन की बात कर रहा है, कर सकते हैं, ठीक है। In the question electric field magnetic field stand for the dimension of electric field and magnetic field. अच्छी बात है बेटा। एप्सिलॉन not और म्यू नॉट बेटा dimension of permittivity and permeability. L और T are dimension of length and time. तो बेटा पूछा है कि the relation between electric field and magnetic field, कितना आसान बेटा है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड में रिलेशन पूछा है, निकाल देंगे, बिल्कुल निकाल देंगे। सर पहले इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड में कोई फॉर्मूला तो बताओ। देख बेटा, फोर्स चार्ज पार्टिकल पर होता है Q into E, E electric field, और चार्ज पार्टिकल पर मैग्नेटिक फील्ड के बेटा फॉर्म में होता है Q into V into B into sine theta. Sine theta dimensionless है, क्यू से क्यू कैंसिल, मैं लिख सकता हूं कि electric field is equals to magnetic field into velocity.
तो मैं बड़े आराम से लिख सकता हूं कि इलेक्ट्रिक फील्ड की dimension is basically magnetic field के डायमेंशन इनटू वेलोसिटी के डायमेंशन। बेटा वेलोसिटी के dimension is of course L T minus one. तो B sorry E should be equal to B into L T minus one, E should be equal to B into L into T minus T minus one होता ना, सही गलत होता, गलत है। Electric field is equal to B L minus one T, गलत। Electric field is equal to B into L into T minus one, बिल्कुल सही। B electric field is equal to B L minus one T minus one, बिल्कुल गलत। परफेक्ट, कितना इजी सवाल बेटा, ठीक। आगे चलते हैं बेटा, नेक्स्ट इज अगेन बेटा इसी का दूसरा पार्ट है ना, मतलब कॉम्प्रिहेंशन था। अरे इससे अच्छा क्या हो सकता है लाइफ के अंदर, क्या ना यूनिट एंड डायमेंशन सवाल, सवाल का मुझसे कोई कॉम्प्रिहेंशन पूछे, ठीक। तो पहला वाला सवाल करने में कितना टाइम लगेगा, ऑब्वियस बात है बेटा, मैंने तो फिर भी समझाने के चक्कर में आराम आराम सॉल्व किया, बच्चा देखते ही रहता है। अब मुझसे पूछा कि relation between mu naught and epsilon naught कर देंगे। जब मैं इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड में रिलेशन निकाल सकता हूँ तो म्यू नॉट और एप्सिलॉन को निकाल सकता हूँ। वैसे इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड में रिलेशन क्या आया था, um, क्या रिलेशन आया था बेटा? Electric field is equals to magnetic field into velocity. Electric field को मुझे रिप्लेस करना है एप्सिलॉन नॉट से, कर दूंगा। इलेक्ट्रिक फील्ड बेटा क्या होती है? Q upon four pi epsilon naught into दूरी का स्क्वायर, फोर पाई बेटा यूनिट लेस है, डायमेंशन लेस है, उसको हटा दो। वेलोसिटी को वैसा का वैसा रखो। मैग्नेटिक फील्ड बेटा, मैग्नेटिक फील्ड किसी चार्ज पार्टिकल की वजह से, याद है क्या, चार्ज पार्टिकल की वजह से मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला हुआ करता था mu naught upon four pi Q V sine theta upon R square. बेटा ध्यान देना, मैंने साइन थीटा नहीं लिखा और फोर पाई नहीं लिखा, वो दोनों डायमेंशन लेस है। आप बड़े आराम से कह सकते हो कि देखो सर, क्यू से क्यू निपटा, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर निपटा, ठीक है, और मेरे पास म्यू नॉट की वैल्यू आ गई, क्योंकि mu naught equal to something पूछा तो मैं म्यू नॉट के टर्म्स में लिख रहा हूँ। मेरे पास म्यू नॉट की वैल्यू आ गई है one upon epsilon naught into बेटा वन अपॉन वी स्क्वायर. सही तो लिखा बेटा, वी स्क्वायर आ गया नीचे, तो मेरे पास आ गया mu naught is equals to epsilon naught की पावर तो बेटा माइनस वन, वेलोसिटी की डायमेंशन होती है एल टी माइनस वन, तो वो ऊपर गया तो L minus two T square. कोई दिक्कत तो नहीं बेटा, वी को मैंने लिख दिया है एल टी माइनस वन, ऊपर गया तो L minus two T plus two. कोई डायमेंशन बेटा चेक कर लो, mu naught is equals to epsilon naught L गलत, एप्सिलॉन नॉट एल की पावर माइनस टू टी की पावर टू, बेटा this seems to be correct. बेटा बाकी तो ऑफकोर्स कोई हो ही नहीं सकता, ठीक, क्योंकि इन तीनों के टर्म्स में तो है, तो तीनों के टर्म्स में तो सिर्फ और सिर्फ एक ही फॉर्मूला बन पाएगा, वो आपका ये हो गया। ओ सॉरी, अरे एप्सिलॉन नॉट की पावर बड़ा माइनस वन है, एप्सिलॉन नॉट की पावर माइनस वन, एप्सिलॉन नॉट की पावर माइनस वन, एल की पावर माइनस टू, टी की पावर टू, डी आंसर हुआ। सॉरी, एप्सिलॉन नॉट की पावर माइनस वन थी ना, इसलिए उसमें एप्सिलॉन नॉट की पावर वन ही दे रखा है, देखा नहीं मैंने ना। इजी, ठीक है। तो दोनों सवाल बेटा, ये तो आठ नंबर का सवाल, और कोई बच्चे को सवाल को सही करने के लिए सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, सवाल पढ़ना है, पढ़ते हो जाएगा तो, ठीक है। और कोई बच्चा अगर ये वाले आठ नंबर ले आए तो बड़ा ऑफकोर्स काफ़ी बच्चों से तो वो आगे निकल ही गया, ठीक है। आगे चलते हैं, अच्छा सवाल, बड़ा बढ़िया सवाल, ऑल्दो थोड़ा सा और टफ हो सकता था, बट ठीक है बेटा, ये भी सवाल है तो अच्छा है। डायमेंशन एनालिसिस का ये अच्छा सवाल है। किसी बच्चे ने अगर डायमेंशन एनालिसिस पे पहले का सवाल नहीं कर रखा तो ये कर लो, तब भी आपको बड़े आराम से समझ में आ जाएगा, ठीक है। To find the distance d over which a signal can be clearly in, uh, can be seen clearly in a foggy condition, a, a railway engineer uses dimension analysis. Assume that the distance depends on mass density of the fog. तुम कितनी दूरी तक बड़ा सिग्नल को क्लियरली देख सकते हो, ये जो डी है बड़ा ये डिपेंड कर रहा है, किस किस पर डिपेंड कर रहा है, जो फॉग है ना, धुंध है बड़ा, उसकी डेंसिटी पर डिपेंड कर रहा है, रो पर डिपेंड कर रहा है। जो इंटेंसिटी है लाइट की उस पर डिपेंड कर रहा है, पावर अपॉन एरिया, ठीक है। एंड फ्रीक्वेंसी, और जो फ्रीक्वेंसी है बेटा लाइट की उस पर डिपेंड कर रहा है। बताओ कि डी जो है वो एस के कितने पावर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। मतलब उसने कहा कि इन पर डिपेंड कर रहा है, लेकिन ये नहीं बताया ना उसने कि वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्क्वायर है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्यूब है, ये थोड़ी बताया, बस ये बताया कि इन पर डिपेंड कर रहा है। तो जो किस किस रेशो में ये डिपेंड कर रहा है वो किससे पता लगेगा, डायमेंशन से, डायमेंशन एनालिसिस से। कैसे करते हैं देखना, कितनी दूरी पर देख पा रहे हो, it is some constant into, ये बड़ा कोई डायमेंशनलेस कांस्टेंट है, जो फॉग है उसकी डेंसिटी की पावर ए, जो लाइट की इंटेंसिटी है बेटा, जो सिग्नल है उसका बेटा इंटेंसिटी है उसकी पावर बी, और जो सिग्नल है उसकी फ्रीक्वेंसी की पावर सी। मुझे ना तो ए पता, ना बी पता, ना सी पता। सही कहूं तो मुझे एक तरीके से एस की पावर निकालनी है तो मुझे बी निकालना है, ठीक है। दूरी, दूरी बेटा ऑफकोर्स लेंथ है तो उसकी डायमेंशन क्या होगी, M zero L one T zero. के बेटा कोई ना कोई unitless, dimensionless, just constant है तो उसकी डायमेंशन है नहीं। डेंसिटी, बड़ा फॉग की डेंसिटी, बड़ा मास डेंसिटी मतलब मास पर यूनिट वॉल्यूम, बड़ा मास पर यूनिट वॉल्यूम की dimension M L minus one. बड़ा पावर अपॉन एरिया हमारी इंटेंसिटी है, पावर होता है M L two T minus three, उसको एरिया से डिवाइड किया तो एल स्क्वायर एल स्क्वायर गायब, यहां पर तो सिर्फ और सिर्फ क्या बच गया, एम टी माइनस थ्री।
फ्रीक्वेंसी बेटा फ्रीक्वेंसी डायमेंशन होती है टी माइनस वन, तो बेटा ये मेरे पास आ गया सी। चलिए बेटा कंपेयर करते हैं, यहाँ पर एम पर पावर आ गया बेटा ए प्लस बी, ए यहाँ से बी यहाँ से, एल पर पावर आ गया माइनस थ्री ए और टी पर बड़ा पावर आ गया minus three B minus C. सिर्फ और सिर्फ कंपेयर करना है। इधर बेटा एम की पावर जीरो, यहाँ पर ए प्लस बी है, मतलब एम के डायमेंशन वैसे उधर जीरो है, उधर ए प्लस बी है, तो A plus B should be equal to zero या A should be equal to minus B. This is my question number one. L के डायमेंशन बेटा यहाँ पर वन है, बेटा यहाँ पर माइनस थ्री ए है, तो मेरे पास आ गया minus three A should be equal to one, तो ए की वैल्यू आ गई है वन बाई थ्री। ए की वैल्यू वन बाई थ्री आ गई है तो बी की वैल्यू बेटा ऑफ कोर्स आ गई है माइनस वन बाई थ्री। बेटा बी की वैल्यू आ गई बेटा क्या, माइनस वन बाई थ्री, ठीक है, सॉरी ए की वैल्यू आ गई है माइनस वन बाई थ्री, तो बी की वैल्यू आ गई बेटा कितनी, वन बाई थ्री। हालाँकि इसी से आंसर आ गया, बट मैं आगे भी सोल्व कर रहा हूँ। मुझे बेटा थ्री बी टी का अगर मैं कंपेरिजन करूँ तो मैं लिख सकता हूँ कि three B plus C should be equal to zero, तो C should be equal to minus three B. बेटा मैंने इसको माइनस थ्री बी किया तो माइनस थ्री इंटू बेटा वन बाई थ्री, तो मेरे पास आ गया माइनस वन। तो कुल मिलाकर मेरे पास बेटा डेंसिटी की वैल्यू आ गई है, सम, सॉरी दूरी की वैल्यू आ गई है, डेंसिटी की पावर ए, बेटा ए कितना है मेरे पास माइनस वन बाई थ्री, मेरे पास इंटेंसिटी की बेटा पावर कितनी आ गई है वन बाई थ्री, और फ्रीक्वेंसी जो है बेटा, फ्रीक्वेंसी जो है उसकी बेटा पावर आ गई है कितनी माइनस वन। कोई सी पावर पूछ सकते थे, इसमें सारी निकाल दी, बस सवाल में सिर्फ और सिर्फ बड़ा एस की पावर पूछ रखी है। एस की पावर है वन बाई थ्री, उसको वन बाई एन लिखा हुआ है, तो one by N should be equal to three, तो एन इक्वल्स टू थ्री। सिर्फ इतना ही पूछ रखा था और कुछ पूछ ही नहीं रखा था। I hope समझ गए होंगे इस बात को। मैंने जो कैलकुलेशन यहाँ पर की इसकी कोई ज़रूरत थी नहीं, आपने जैसे देखा कि बी की वैल्यू वन बाई थ्री आ गई है, मुझसे तो सिर्फ और सिर्फ एस की पावर पूछी है, वो वन बाई थ्री है, उसको वन बाई एन लिख रहा है तो एन इक्वल टू थ्री है, आप वहीं पर छोड़ सकते थे। लेकिन मुझे तो बात समझानी थी कि बेटा कल को पता लगा कि ये वाला सवाल आपसे पूछ लिया, मैंने इस बार ये पूछ लिया बताओ फ्रीक्वेंसी की पावर क्या है, तो फ्रीक्वेंसी की पावर माइनस वन है। तो मैंने तो इसलिए जानबूझ के सारा कर दिया, बट वैसे तो तुम्हारा सारा सारा काम यही बन चुका था। परफेक्ट। चलिए बेटा मेरे बच्चे आगे चलेंगे। नेक्स्ट is <coughs> बेटा JEE Advanced 2022 का सवाल, बेटा मेरे ख्याल से दो साल पहले ये वाला सवाल पूछा था। आसान सा सवाल है, बस थोड़ा कैलकुलेशन थोड़ा लगती है, क्या करूँ, हाँ? In a particular system of unit, a physical quantity can be expressed in terms of electric charge. बेटा इलेक्ट्रिक चार्ज जो है ना उसके डायमेंशन ई दे रखी है, मतलब हमारा जो I T हुआ करता था ना उसको मैंने एक तरह से अब ई लिख दिया है। मास की बेटा एम ई लिख दी है, मतलब मास जो है बेटा उसको मुझे एम ई से रिप्लेस करना है। प्लैंक कांस्टेंट जो है बेटा मेरे पास एच है, प्लैंक कांस्टेंट क्या है, एच, ठीक है। अब प्लैंक्स कांस्टेंट याद तो है ना कि एनर्जी का फॉर्मूला हुआ करता था क्या, Planck's constant into frequency. Energy की डायमेंशन होती थी M L two T minus two, H तो ठीक है बेटा, फ्रीक्वेंसी की डायमेंशन हुआ करती थी टी माइनस वन, तो एच की डायमेंशन बेटा मेरे पास हुआ करती थी M L two T minus one, तो M L two T minus one H की बेटा मेरे पास ऐसे हुआ करते थे, ठीक है। के बेटा one upon four pi epsilon naught की जगह दे रखा है, ठीक है। तो, अ, के की डायमेंशन बेटा के याद करो, force is equals to charge into charge K, बेटा के किससे लिख दिया one upon four pi epsilon naught into बेटा दूरी का स्क्वायर, तो के की डायमेंशन में लिख सकता हूँ फोर्स इंटू दूरी का स्क्वायर अपॉन बेटा चार्जेस का मल्टीप्लिकेशन। फोर्स की डायमेंशन मेरे बालकों को पता है M L T minus two, दूरी का बेटा of course L square, charge बेटा I T है तो उसका स्क्वायर किया तो आई स्क्वायर टी स्क्वायर। तो जो मेरे पास के दे रखा है उसके डायमेंशन में बड़े आराम से लिख सकता हूँ बेटा, क्या लिख सकता हूँ, एम तो ठीक है <coughs> बेटा, क्या एल क्यूब बन गया, क्या एल क्यूब बन गया, टी की पावर बेटा क्या बन गई माइनस फोर, और आई की पावर बेटा क्या बन गई माइनस टू। हालांकि मुझे पावर नहीं बोलना चाहिए, मुझे डायमेंशन बोलनी चाहिए, लेकिन ठीक है तो तुम समझिए कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ठीक है, कि एम में डायमेंशन वन है, एल में डायमेंशन थ्री है, टाइम में डायमेंशन माइनस फोर है, करंट में डायमेंशन माइनस टू, ऐसे बोलना चाहिए, लेकिन ठीक है पावर बोलते हैं, मैंने आम बोलते हैं बोल देते हैं, हालांकि गलत है ठीक है। अब मुझे पूछा है मैग्नेटिक फील्ड इनके टर्म्स में बताओ, बता देंगे। मैग्नेटिक फील्ड मुझे दे रखा है कैसे बेटा, कि मैग्नेटिक फील्ड मुझे दे रखा है E raise to power alpha, M E raise to power beta into बेटा मेरे ख्याल से H raise to power gamma, और लास्ट में बेटा मेरे ख्याल से क्या दे रखा होगा, हाँ K raise to power delta. और मुझसे A alpha plus beta plus gamma plus delta की वैल्यू पूछिए। आराम से करते हैं, आराम से करते हैं। चार्ज जैसा मेरा बच्चा कंफर्म है कि sir it is basically I T, इसकी पावर अल्फा, मास तो बड़ा एम ही है, इसकी पावर बीटा, एच की डायमेंशन मैंने अभी निकाली थी M L two T minus one, M L two T minus one, इसकी बड़ा पावर गामा, और लास्ट बड़ा के है, के की डायमेंशन बड़ा मेरे पास कितने है ये M L cube, M L cube T minus four I minus two. हालांकि बेटा इसका डायमेंशन जो है वो एप्सिलॉन not के डायमेंशन का जस्ट उल्टा ही है ना एक तरीके से ना, ठीक है।
हम बेटा सही तो लिखिए, ओ सॉरी एल क्यूब थी बेटा मैंने लिखी पर माइनस थ्री लिख दी यहाँ पे, सॉरी, अब ठीक है, इसकी पावर डेल्टा हो गया बेटा। बस मैग्नेटिक फील्ड की डायमेंशन लिख दो। मैग्नेटिक फील्ड डायमेंशन वैसे तो यार बच्चों को याद ही रहती है, ना याद रहती हो बेटा मैग्नेटिक फील्ड को मैं लिख सकता हूँ force into charge into velocity. Force का डायमेंशन मेरा बच्चा जानता है sir M L T minus two. Charge के डायमेंशन बेटा कितनी, I T. Velocity के डायमेंशन बेटा एल टी माइनस वन। ये टी से बेटा टी कैंसिल हो गया, एल से बेटा एल कैंसिल हो गया, तो मेरे पास डायमेंशन आ गई है एम के डायमेंशन तो वन, एल के डायमेंशन जीरो, टी की डायमेंशन मेरे बच्चे माइनस टू और आई की डायमेंशन माइनस वन। सिर्फ और सिर्फ दोनों तरफ कंपैरिजन करना है, करते हैं बेटा। अगर दोनों तरफ अगर हम, अ, डायमेंशंस कंपेयर करें तो बेटा यहां पर आ गया एम की डायमेंशन आ गई है beta plus gamma plus delta, L की डायमेंशन आ गई है two gamma plus three delta, time की डायमेंशन आ गई है alpha minus gamma minus four delta, और करंट की डायमेंशन आ गई है यहाँ पर बड़ा अल्फा आ गया, यहाँ माइनस टू डेल्टा आ गया। सिर्फ कंपेयर करना है। सबसे पहले beta plus gamma plus delta should be equal to one, काम आएगा। मेरे पास आ गया two times gamma plus three times delta should be equal to zero. बड़ा अगला क्या है, टी की डायमेंशन बड़ा चेक करना। टी की डायमेंशन दोनों तरफ मैं चेक करूँ तो मेरे पास आएगा minus alpha plus gamma plus four times delta should be equal to two. Last है बेटा करंट के डायमेंशन, दैट इज, uh, ऐसे ले दूं two delta minus alpha should be equal to one. चार इक्वेशन है मेरे ख्याल से थोड़ा सॉल्व तो हो ही जाएंगे, काम बड़ा अपना बन ही जाएगा शायद, है ना। चलिए जैसे, अ, इन दोनों इक्वेशन में से बेटा माइनस करके सिर्फ और सिर्फ गामा और डेल्टा बचेगा, उसको ऐसे सॉल्व कर दूंगा, आंसर आ जाएगा। तो एक काम करते हैं, इक्वेशन नंबर थ्री में से इक्वेशन नंबर फोर को माइनस करते हैं। इक्वेशन थ्री में से इक्वेशन फोर को माइनस किया, दिस माइनस दिस किया, तो बेटा ये तो क्या हो गया, कैंसिल। मेरे पास आ गया gamma plus two delta should be equal to one. Gamma और डेल्टा में पहले से एक इक्वेशन पड़ी बेटा, कौन सी, two gamma plus three delta should be equal to zero. मेरे ख्याल से आ, काम बन जाएगा अपना, है ना। आ, पहली वाली जो इक्वेशन है इसको टू से बड़ा मल्टीप्लाई कर दो, फिर इसमें से माइनस कर दो, ठीक है। तो उस ऊपर वाले इक्वेशन में टू से मल्टीप्लाई किया तो बेटा मेरे पास आ गया two gamma plus four delta is equals to two, इसमें से माइनस किया तो बेटा two gamma two gamma two gamma gamma cancel हो गया, मेरे पास आ गया बेटा क्या, four delta minus delta minus three delta बेटा कितना गया, delta should be equal to two, delta बेटा टू आ गया, डेल्टा बेटा टू आ गया, डेल्टा को यहां रख दो तो मेरे पास गामा भी आ गया, gamma plus four should be equal to one, तो गामा की बेटा मेरे पास वैल्यू आ गई है माइनस थ्री। तो अल्फा भी आ गया, alpha is equals to one plus two times of delta, that is one plus two times delta, बेटा डेल्टा कितना है टू, डेल्टा टू ही है ना, हाँ सॉरी उल्टा लिख दिया मैंने। अल्फा को मैं लिख सकता हूँ, अल्फा को मैं लिख सकता हूँ बेटा क्या, one minus two times of delta, sorry two delta minus one, two delta minus one, delta बेटा कितना है आम, दो, तो फोर माइनस वन बेटा that comes out to be three. वैसे अगर डायरेक्ट ही हो जाएगा क्योंकि alpha plus gamma plus delta तो वन पता ही था, मुझे सवाल के अंदर पूछ के रखा है, सवाल मुझसे पूछ रहा है कि alpha plus beta plus gamma plus delta, तो अल्फा हमने निकाल लिया, अल्फा कितना है, अल्फा हमने निकाल लिया कि कितना है थ्री, ठीक है, plus alpha plus beta plus gamma, इसकी बेटा वैल्यू मुझे वन दे रखी है, तो ऐसे इंडिविजुअल निकालने की जरूरत नहीं है, तो that comes out to be four, तो इन सब का जो सम है वो आपके पास चार आ जाएगा, ठीक है। तो ये बेटा हमारा सारा का सारा पेपर हमने ये यूनिट एंड डायमेंशन के सारे के सारे जो बड़ा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे गए वो सारे सारे सवाल कर दिए। किसी बच्चे की अगर सिर्फ और सिर्फ यूनिट एंड डायमेंशन में जेईई मेन तक की तैयारी है, उसने सिर्फ और सिर्फ यूनिट एंड डायमेंशन के बड़ा सिंपल सिंपल सवाल किए, उसने अगर ये सारे के सारे लेक्चर को बढ़िया से देखा है, कोई भी चीज़ अगर उसे अच्छी लगी, उसने खुद कैलकुलेशन की, तो मान के चलो कि एक्चुअल एडवांस अभी यू एन डी का सवाल आपसे बड़े आराम से बन जाएगा। I will try my best कि मैं है ना फास्टली बेटा सारे के सारे वीडियो सॉल्यूशंस बाकी चैप्टर्स के बना दूं। जब आप एडवांस का एग्जाम देने जाओ छब्बीस मई को, उससे पहले पहले I will try my best कि मैं सारे के सारे चैप्टर्स के वीडियो सॉल्यूशन बना दूं, ठीक है। आपके बेटा कोई दोस्त वोस्त हो जिनको इन वीडियो सॉल्यूशन की जरूरत हो तो आप उनको ये वाला वीडियो शेयर ज़रूर करें, ठीक है। पढ़ाई करते रहिएगा, कोई मन में डाउट हो, कोई शंका हो तो कमेंट बॉक्स में लिखना भी ज़रूर, I will try to reply, ठीक है। All the best, bye bye.